नमस्ते दोस्तों, मैं आशा हूँ और मैं आपका स्वागत करती हूँ हमारे Asha's mindful living YouTube channel पर। मैं आप सभी को धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आपने हमारे चैनल के वीडियो को देखा। आपका समर्थन हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। अपना सहयोग ऐसे ही बनाए रखिएगा। अब बढ़ते हैं आज के विषय की ओर। हेलो दोस्तों, आप सभी का Asha's mindful living चैनल पर स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं हूं आपकी होस्ट और आज हम बात करने जा रहे हैं आई फ्लू, आँखों के संक्रमण, लक्षण, उपचार और बचाव के बारे में। कंजक्टिवाइटिस, जिसे अक्सर आई फ्लू कहा जाता है, एक अत्यंत संक्रामक आंख का संक्रमण है जो आमतौर पर कंजक्टिवा, आंख के सफ़ेद क्षेत्र को ढकने वाली पारदर्शी झिल्ली को प्रभावित करता है। वायरल, बैक्टीरियल नेत्र संक्रमण या कंजक्टिवाइटिस के परिणामस्वरूप लालिमा, जलन और अत्यधिक आंसू आ सकते हैं। हालांकि आई फ्लू का कोई गंभीर स्वास्थ्य जोखिम नहीं है, यह बेहद संक्रामक है और भीड़-भाड़ वाली जगहों पर या बीमार लोगों के निकट संपर्क से तेजी से फैल सकता है। दिल्ली में आई फ्लू के बढ़ते प्रकोप पर प्रकाश। हर साल मई और जून की प्रचंड गर्मी के बाद मानसून का मौसम राहत और खुशी की लहर लेकर आता है। हालांकि इस बार नहीं। हालांकि मूसलाधार बारिश से तापमान थोड़ा कम हुआ, लेकिन लगातार बारिश के कारण बाढ़ आ गई, जिसने कई राज्यों में तबाही मचाई। दिल्ली में अब चिंता का एक नया स्रोत आई फ्लू के प्रकोप के रूप में सामने आया है। आई फ्लू के कारण viral conjunctivitis, bacterial conjunctivitis, allergic conjunctivitis, giant papillary conjunctivitis GPC, रासायनिक कंजक्टिवाइटिस। फ्लू के लक्षण: कंजक्टिवा गुलाबी या लाल हो जाता है, आंखों में खुजली और जलन होना, अत्यधिक पानी जैसा स्राव होना, गाढ़ा पीला या हरा स्राव जिससे आंखों के चारों ओर पपड़ी बन जाती है, अत्यधिक स्राव के कारण धुंधली दृष्टि, आंखों में किरकिरा या रेतीला एहसास, आंखें प्रकाश के प्रति अधिक संवेदनशील हो जाती है, फोटोफोबिया, पलकें सूजी हुई या फूली हुई हो जाना। नेत्र फ्लू का उपचार। वायरल कंजक्टिवाइटिस के लिए वायरल कंजक्टिवाइटिस आमतौर पर एक से दो सप्ताह के भीतर अपने आप ठीक हो जाता है। हालांकि लक्षणों से राहत के लिए आंखों को आराम देने के लिए कृत्रिम आंसू या चिकनाई वाली आई ड्रॉप का उपयोग करें। असुविधा और जलन को कम करने के लिए गर्म सेक लगाएं।
दूसरों तक वायरस फैलने से रोकने के लिए आँखों को छूने से परहेज करके अच्छी स्वच्छता बनाए रखें। बैक्टीरियल कंजक्टिवाइटिस के लिए बैक्टीरियल कंजक्टिवाइटिस अपने आप ठीक नहीं होता है और इसके लिए स्वास्थ्य देखभाल पेशेवर द्वारा निर्धारित एंटीबायोटिक आई ड्रॉप या मलहम की आवश्यकता होती है। हालाँकि असुविधा को कम करने और लक्षणों को कम करने के लिए आप कुछ गर्म सेक कर सकते हैं। एलर्जिक कंजक्टिवाइटिस के लिए एलर्जिक कंजक्टिवाइटिस को प्रबंधित करने का सबसे अच्छा तरीका एलर्जी के संपर्क से बचना है। एलर्जिक कंजक्टिवाइटिस का इलाज करने के लिए एक चिकित्सा पेशेवर एलर्जी प्रतिक्रियाओं और लक्षणों को कम करने के लिए आई ड्रॉप लिख सकता है। एलर्जी कंजक्टिवाइटिस से पीड़ित लोग सूजन, खुजली और परेशानी को कम करने के लिए ठंडी सिकाई कर सकते हैं। जाइंट पैपिलरी कंजक्टिवाइटिस जीपीसी के लिए जीपीसी के प्राथमिक उपचार में अंतर्निहित कारण को संबोधित करना शामिल है, जो अक्सर कॉन्टैक्ट लेंस के उपयोग से संबंधित होता है। जीपीसी का इलाज करने के लिए स्वास्थ्य देखभाल पेशेवर आपसे कॉन्टैक्ट लेंस का उपयोग अस्थायी रूप से बंद करने के लिए कह सकता है। इसके अलावा एक नेत्र रोग विशेषज्ञ आँखों में सूजन और परेशानी को कम करने के लिए आई ड्रॉप या दवाएँ भी लिख सकता है। रासायनिक कंजक्टिवाइटिस के लिए रासायनिक कंजक्टिवाइटिस के इलाज के लिए प्राथमिक उपचार आँखों को साफ पानी से धोना है, जो जलन को दूर करने में मदद कर सकता है। यदि जलन बनी रहती है तो स्थिति का मूल्यांकन और प्रबंधन करने के लिए एक विशेषज्ञ चिकित्सा पेशेवर की सहायता लें। नेत्र फ्लू से बचाव के उपाय। नियमित रूप से अपने हाथ साबुन और पानी से धोएँ। अपनी आँखों को छूने या रगड़ने से बचें, क्योंकि इससे आँखों में कीटाणु और जलन पैदा हो सकती है और संक्रमण और जलन का खतरा बढ़ सकता है। कीटाणुओं को ख़त्म करने के लिए बार बार छुई जाने वाली सतहों जैसे दरवाजे के हैंडल, लाइट स्विच और इलेक्ट्रॉनिक्स को नियमित रूप से कीटाणु रहित करें। तौलिए, आई ड्रॉप, आँखों का मेकअप, धूप का चश्मा या कॉन्टैक्ट लेंस जैसी निजी वस्तुएँ दूसरों के साथ साझा करने से बचें, क्योंकि इससे संक्रमण फैल सकता है। कंजक्टिवाइटिस से पीड़ित किसी व्यक्ति के निकट संपर्क में आने से बचें या संचरण के जोखिम को कम करने के लिए सुरक्षित दूरी बनाए रखें।
यदि आप एलर्जिक कंजक्टिवाइटिस से ग्रस्त हैं तो अपने रहने की जगह को साफ रखें और वायु शोधक का उपयोग करके पराग, पालतू जानवरों की रूसी, धूल के कण और फफूंदी जैसे एलर्जी के संपर्क को कम करने का प्रयास करें।
अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस पर कमेंट्स, लाइक, शेयर कीजिए चैनल के सपोर्ट के लिए और दिए गए बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आपको नई अपडेट और नोटिफिकेशन मिलती रहे। धन्यवाद।